नमस्कार दोस्तों, मार्केट एट 11 में आप सभी लोगों का स्वागत है। चलिए देखते हैं मार्केट कैसा बिहेव कर सकता है सेकंड हाफ में। अगर हम करंटली निफ्टी बैंक निफ्टी की बात करें तो निफ्टी आपका ट्रेड कर रहा है अराउंड 17,460 पे और बैंक निफ्टी आपका ट्रेड कर रहा है अराउंड 40,880 के करीब। बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट ट्रेंड लाइन के आसपास बैंक निफ्टी ट्रेड कर रहा है, तो यहाँ से क्या है कि थोड़ी बहुत प्रॉफिट बुकिंग आ सकती है, तो उसके लिए आप थोड़ा सा अलर्ट रहिएगा। हायर साइड पे जैसे कि मैंने आपको बताया था कि इसके ऊपर मैं इतना इंटरेस्टेड नहीं हूँ बाइंग करने के लिए, क्योंकि ऐसे ये वन वे में इसको क्रॉस नहीं कर पाएगा। अगर कर लेता है तो अलग चीज़ है, बट यहाँ पे मैं थोड़ा सा सेलिंग का व्यू लेके चल रहा हूँ। यहाँ पे अभी मैं आपको बताऊँगा कि आपको किस लेवल पे सेलिंग करनी चाहिए, ठीक है। तो वीडियो थोड़ा ध्यान से देखिएगा। अगर आप ऑप्शन चेन डाटा को यहाँ पे देखोगे तो क्या है कि यहाँ पे अगर आप देखो 17,400 की कॉल पे 73 लाख का ओपन इंटरेस्ट खड़ा हुआ है और पुट पे कितना है, करीब करीब एक करोड़ ग्यारह लाख का ओपन इंटरेस्ट खड़ा हुआ है। इसका मतलब क्या है, 17,400 आपके लिए आज के दिन का मेक और ब्रेक लेवल है, इतना आप क्लियरली समझ लीजिए। 17,500 की कॉल पे 98 लाख का ओपन इंटरेस्ट है, पुट पे कितना है, 48 लाख का ओपन इंटरेस्ट। इसका मतलब क्या हो रहा है, इसका मतलब ये हो रहा है कि पुट राइटर्स का कॉन्फिडेंस बढ़ रहा है और पुट राइटर अब in the money option sell करने की कोशिश कर रहे हैं, ठीक है ना। तो ये जो in the money option sell करने की कोशिश हो रही है, यही मार्केट के लिए एक मेक और ब्रेक का लेवल है। अब यहाँ पे आपको क्या चीज़ ध्यान रखना है उस चीज़ को मैं आपको यहाँ पे बताने जा रहा हूँ। तो चार्ट पे चलते हैं। चार्ट पे देखो यहाँ पे कि निफ्टी ने क्या किया है, अभी आपको एक मॉर्निंग में ही आपको निफ्टी थोड़ा सा ऊपर की तरफ मूव करता हुआ दिखाई दे रहा है, जो कि मूवमेंट है काफ़ी अच्छा है, बट अब ये नियर टू बाई 17,500 के आसपास धीरे धीरे जाता हुआ दिखाई दे रहा है। तो आपको अब क्या नज़र रखनी है, आपको सिंपल सी चीज़ है, 5 मिनट का चार्ट लगाना है, ठीक है। अब आपको जब तक आप इस लो के नीचे ट्रेड नहीं कर रहे, यानी 17,437 के नीचे नहीं ट्रेड कर रहे, तब तक आप पॉजिटिव हो, ठीक है ना। इतना आप ध्यान रखिए, इसके लो के नीचे ट्रेड नहीं कर रहे अब तक, जब तक आप पॉजिटिव हो। जब इसके नीचे ट्रेड करना स्टार्ट हो जाएगा तो आप वहाँ पे क्या करोगे, एक सेलिंग व्यू बनाओगे और टारगेट आपका जो होगा वो पहला होगा 17,400 का, और 400 के नीचे जाएगा तो फिर आपको जो नेक्स्ट टारगेट मिलेगा वो मिलेगा आपका 17,375 का, ठीक है। अब यहाँ पे दो तरीके हैं इस चीज़ को फॉलो करने का कि आप यहाँ पे देख सकते हो कि यहाँ से मार्केट ऊपर जा पा रहा है या नहीं जा पा रहा है, तो अभी आप शॉर्ट करके काम कर सकते हो, या फिर इस लेवल के ब्रेक होने का इंतज़ार करो 17,437 का। अगर 17,450 के नीचे भी ट्रेड करना स्टार्ट करेगा तो आपको फर्स्ट इंडिकेशन मिल जाएगा कि ये नीचे की तरफ यानी डे लो की तरफ आ रहा है, ठीक है। इतना समझ में आ गया। वहीं अगर हम बात करें बैंक निफ्टी की, तो बैंक निफ्टी आप देख सकते हो अराउंड इस ट्रेंड लाइन के आसपास ट्रेड कर रहा है, तो जाहिर सी बात है 5 मिनट का यहाँ पे मैं अराउंड, तो अभी क्या कर रहा है बैंक निफ्टी, अगर आप थोड़ा सा गौर करोगे तो इस लेवल को होल्ड करने की कोशिश कर रहा है, ये जो लेवल है, ठीक है।
चालीस हज़ार आठ सौ साठ के नीचे अगर ये ट्रेड करना स्टार्ट करता है तो फिर आपको यहाँ पे थोड़ी बहुत प्रॉफिट बुकिंग देखने को मिल सकती है, यानी फिर आपका जो टारगेट हो सकता है वो अराउंड चालीस हज़ार सात सौ पचास तक का टारगेट आपको देखने को मिल सकता है। अदरवाइज़ अगर ये इसके नीचे ट्रेड नहीं कर रहा है तब तक ये पॉजिटिव की साइड रिएक्ट कर सकता है और डे हाई की तरफ एक बार जा सकता है, इतना आप क्लियरली समझ लीजिए। ठीक है, यहाँ पे आया क्योंकि मार्केट अगर देखोगे खुलने के साथ ही ये मूवमेंट करके आया है, तो खुलने के साथ मूवमेंट में नॉर्मली क्या होता है कि ऊपर के लेवल पे क्या होता है, सडनली प्रॉफिट बुकिंग आ जाती है, मार्केट नीचे आ जाता है। अब वो किस लेवल से आएगा ये मेरे को कोई अंदाज़ा नहीं है, बट मैंने आपको लेवल बता दिया है कि सत्रह हज़ार चार सौ सैंतीस के नीचे जाता है तो आप एक बार इसको सेल करके काम कर सकते हो। नीचे आपके पास करीब चालीस से पचास पॉइंट का टारगेट है। ऊपर की तरफ बाइंग का मेरा कोई रिकमेंडेशन नहीं है। क्यों नहीं है? क्योंकि इसके पीछे का लॉजिक मैं आपको ऑलरेडी कल के वीडियो में एक्सप्लेन कर चुका हूँ। यहाँ से भले ये सौ डेढ़ सौ पॉइंट ऊपर चला जाए मुझे कोई फ़र्क नहीं पड़ता, बट यहाँ पे मैं बाइंग नहीं करूँगा। बाइंग के लिए एक बार रिट्रेसमेंट आएगा, देन तब मूवमेंट करेगा, तब एक बार बाइंग अच्छी खासी बन सकती है, बट फिलहाल बाइंग नहीं करूँगा क्योंकि कल एक इवेंट है, इवेंट से पहले नॉर्मली प्रॉफिट बुकिंग आ जाती है। इस चीज़ को आप क्लियरली ध्यान में रखिएगा। बैंक निफ्टी यहाँ पे धीरे धीरे ऊपर जाने की कोशिश कर रहा है तो अराउंड डे हाई के टारगेट तक भी आ सकता है, इतना आप क्लियरली समझ लीजिएगा। अगर 41,000 क्रॉस करता है तो बहुत अच्छी बात होगी, तो हमारे लिए सबसे अच्छा वेल एंड गुड है, बट 41,000 पार कर पाएगा इसकी गुंजाइश मेरे को थोड़ी सी कम दिख रही है। टच कर सकता है लेकिन उसके ऊपर सस्टेन करेगा इसकी गुंजाइश थोड़ी सी कम दिख रही है यहाँ पे, इतना आप क्लियरली समझ लीजिए। ठीक है, ग्लोबल मार्केट की सिचुएशन अगर हम यहाँ पे देखें तो अराउंड फ्लैट से हैं, कोई ज़्यादा बड़ी पॉजिटिविटी नहीं है, ना ज़्यादा बड़ी बड़ी नेगेटिव है यहाँ पे, तो फ्लैट से ग्लोबल मार्केट कामकाज कर रहे हैं, तो आप इन पे नज़र रखो यहाँ पे। तो अगर ये नेगेटिव होते हैं या किसी भी रीज़न से थोड़े से और पॉजिटिव होते हैं, उसी के हिसाब से हम थोड़ा सा रिएक्ट करते हुए दिखाई देंगे। बट हमारे लिए अब ये है कि सत्रह हज़ार चार सौ पचहत्तर से लेकर सत्रह हज़ार पाँच सौ का जो एरिया है ये एक रेजिस्टेंस का एरिया है। भले ऑप्शन चेन डाटा में हमें दिख रहा है पुट राइटर्स का कॉन्फिडेंस है, बट थोड़ा सा ही मार्केट नीचे आया तो ये पुट राइटर्स को भागने में कोई ज़्यादा देर नहीं लगेगी, क्योंकि ये फ्रेश ओपन इंटरेस्ट है, ये आज के दिन का ऐड हुआ ओपन इंटरेस्ट है, तो इस पर आप ज़रूर गौर करिएगा। ठीक है, तो लेवल मैंने आपको बता दिया, अगर आपको सेल करना है तो इस लेवल के ब्रेक होने का इंतज़ार करिए। ठीक है, बैंक निफ्टी में आप इस लेवल का ब्रेक होने का इंतज़ार करिए, ये लेवल ब्रेक होता है तो चांसेस बन सकते हैं नीचे की तरफ आ जाएगा। ठीक है, तो आई होप दोस्तों ये पर्टिकुलर डाटा आपको समझ में आ गया होगा। दोस्तों फिलहाल इस वीडियो में इतना ही है। आई होप ये वीडियो आपको पसंद आएगा। वीडियो पसंद आता है तो लाइक और शेयर ज़रूर करिएगा और चैनल को जो सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि मैं सुधीर लेके आता रहूँगा हर दिन आपके लिए नए नए वीडियो। इसी के साथ शुक्रिया दोस्तों, जय हिंद।